नमस्कार भारत, नमस्कार साथियों, मैं मुकेश परिहार YOUTH GURUKUL के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, वंदन करता हूं। आज संडे है और संडे को हमारी मोटिवेशन, मोटिवेशनल क्लास में जहां पर हमारा किसी हम एक चीज़ को लेकर डिस्कस करते हैं और डिस्कस करते हैं अब आने वाला साल 2021, 2021 हमारे जीवन के लिए एक कहीं ना कहीं नौकरियों की बौछार लेके आएगा। यानी 2021 जो है वो, वो आपकी सर यूं कह सकते हैं नौकरियों की बौछार। अब बौछार कैसे हो सकती है इसके बारे में बताते हैं। देखा है आपने भी कि अभी हाल ही में NTPC का 2019 में रिक्रूटमेंट, नोटिफिकेशन आने के बाद उसका कई दिनों से उसकी एग्ज़ाम नहीं होती। अभी 28 दिसंबर से उसकी एग्ज़ाम शुरू हो गई, 28 दिसंबर 2020 से। इसका मतलब होता है शुरू हो चुकी है, लोगों के अपने एग्जामिनेशन सेंटर के नाम आ चुके हैं। बस, तो इससे क्या आपको पता चला कि अब हमें तैयारी के लिए जुट जाना चाहिए। बहुत सारे लोग NTPC की जो तैयारी कर रहे थे वो अब आप जुट जाइए। उसके बाद यहाँ पर MPTET की भी एग्ज़ाम्स होने वाली है। SSC की बात करें, यहाँ पे MPTET की बात करते हैं पहले MPTET की। MPTET में जनवरी से एग्ज़ाम होने वाली है। आ, थोड़ा सा हो सकता है कि इसमें थोड़ा सा 10-15 दिन डिले हो जाए, क्योंकि जिस प्रकार से PEB ने नोटिफिकेशन डाल रखा है तो नोटिफिकेशन में उन्होंने 4-5 दिन थोड़ा सा, आ, ये ग्रुप 5 की जो वैकेंसीज है उसका न, उसकी एग्ज़ाम्स वो दो अट्ठाईस दिसंबर से, आ, 13 जनवरी तक ले रहा है। इसका मतलब होता है हमारी एग्ज़ाम जो है लगभग जनवरी के मिड से शुरू होना शुरू हो जाएगी, यानी कम से कम 15 जनवरी के बाद हमारी वर्ग 2 की एग्ज़ाम होगी। हाँ, ये बात तय है कि जनवरी में एनी हाउ स्टार्ट हो जाएगी। अब ये लास्ट पोस्टपोन होगा, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, मेरी बात पर अगर भरोसा कर पाएँ तो ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आते हैं हम SSC के बारे में। तो SSC CGL का नोटिफिकेशन SSC CHSL है, इसका भी डेट एक्सटेंड हो गई है। इसकी भी डेट क्या हो गई, एक्सटेंड हो गई है। इसकी भी डेट शायद 26 तारीख हो गई है, यानी पहले 15 तारीख लास्ट थी, उसके बाद 18 कर, 19 करी और उसके बाद फिर 26 तारीख लास्ट हो गई है। तो जितने भी भाई बंधु सखा मित्र जो 12वीं पास हैं वो SSC CHSL के लिए कर सकते हैं। SSC अपनी और जो उसमें CGL वाली वैकेंसी भी आने वाली है, उसका भी नोटिफिकेशन आ चुका है, मतलब कुल मिला के उसकी एडवर्टाइजमेंट सूचना आ चुकी है, बस उसका नोटिफिकेशन आना बाकी है, अभी आ जाएगा दिसंबर के एंड में। और उसके बाद हमारी पास MP की PE भी होती है, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड। ये प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड आपका जो कराएगा पुलिस कराएगा, ठीक है, पुलिस के साथ साथ पटवारी भी करवाएगा ये।
जेल प्रहरी की एग्ज़ाम हो ही रही है अभी, ठीक है। इस प्रकार से और भी एग्ज़ाम्स हैं। तो कुल मिला के सारी चीज़ें, अगर हम आर्मी में बात करें तो अभी SSB का फॉर्म हुआ है, SSB की वैकेंसी आई है बहुत सारे। तो ये प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि अब बस अपने आप को तैयार करिए, और तैयार करने के लिए हमारा जो YOUTH GURUKUL है वो आपके लिए पूरी तरह से समर्पित है। हम YOUTH GURUKUL के बारे में बताएँ तो YOUTH GURUKUL में अभी हम आपको मैथ्स की क्लास पूरी पढ़ा रहे हैं। मैथ्स का पूरा मटेरियल आपको यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है। गणित का सारा का सारा मटेरियल सारी एग्जामों के लिए फ्री में है। रोज़ हम उसके लिए MPTET के लिए हम रोज़ शाम को 8 बजे क्लास लेते हैं, जिसमें हम एम मैथ्स पढ़ाते हैं। उसके बाद SSC और MPEB के लिए सुबह शाम को 6 बजे हम क्लास लेते हैं, ठीक है, शाम को 6 बजे, वो भी यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की सारी चीज़ें हैं। ऑफलाइन बैच की बात करें तो हमारी 9 से 12 तक एक ऑफलाइन बैच चल रही है एज पर गवर्नमेंट गाइडलाइन 9 से 12, यानी 9 से 12, यानी सुबह मतलब सुबह 9 से 12 3 घंटे की ऑफलाइन बैच चल रही है, जिसमें रीजनिंग, मैथ्स और पूरा आपको जीके पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो बस देखो इस प्रकार की चीज़ें हो चुकी है। अवसर वर्ष है आपका, आप देखिए 2020 जो है हमारा कहीं ना कहीं कोरोना के मत्थे चढ़ गया। कोरोना के कारण मार्च 2020 तक हमारा सब कुछ ठीक चल रहा था। मार्च के अर्ध से 2000 मतलब लगभग 20 मार्च से हमारा जो पूरा कोरोना का कहर जो पड़ा और उससे हमारा भारत ही नहीं पूरा विश्व उससे, अ, मतलब पीड़ित हुआ, और जिसके कारण क्या होता है हमारी अर्थव्यवस्था, हमारी जो भारत की कई सारी चीज़ों से हम डगमगा गए, और उसके कारण, उसके कारण हमारी सारी चीज़ें हुई है। ध्यान रखिएगा। तो 9 से 12 ये चल रही है, और दिन में 1 बजे से हमारे MPTET के स्टूडेंट्स भी आ रहे हैं, कुछ, कुछ स्टूडेंट्स आ रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पर भी आप अपने जो भी MPTET की तैयारी कर रहे हैं वो भी आ सकते हैं, ठीक है। तो बस तैयारी करते रहिएगा, तैयारी करना ही आपका है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। ध्यान रखिएगा, जितना आपने पढ़ा है उसको बार-बार पढ़िए, बार-बार पढ़िए, तभी आपको, आपको सफलता मिल पाएगी, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें हैं, और ध्यान रखिएगा बस एक साल अपने आप को मन से, तन से और पूरी तरह से दे दीजिए, ठीक है। हम भी पूरी तरह से समर्पित हैं आपके, आप भी। और आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हो, एनी टाइप ऑफ, अ, जो प्रॉब्लम हो, आप कमेंट बॉक्स में लिखें। हम आपके लिए, YOUTH GURUKUL आपके लिए और क्या कर सकता है, आपकी सफलता में हम कितना और योगदान दे सकते हैं, क्या नया आपने सुधार कर सकते हैं जिसकी आपकी सफलता जल्दी मिले। इसी आशा के साथ, इसी, अ, उम्मीद के साथ कि आप YOUTH GURUKUL के साथ रोजाना जुड़े रहिए। YOUTH GURUKUL आपको रोजाना मैथ्स के वीडियो दे रहा है, बाल विकास के वीडियो दे रहा है, और उसके बाद आपके पास MPTET की मैथ्स पढ़ा रहा है, SSC CHSL के हिसाब से भी मैथ्स पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। तो thank you so much, okay, good day. आज थोड़ा सा संडे है, बिल्कुल आराम से एंजॉय करिए। जय हिंद, जय भारत।